विरान पड़ा है बिटिया बिन पापा का अश्याना जनपत्भधोही के और आई थाने के पुलिस चौकी खमरिया अंतर गत्र विने कुमार सिंग की पुत्री आयूसी सिंग आयू लगभग 27 वर्स बीते 11 तारिक शनिवार को करीब 11 बजे आयूसी अपने घर से निकली देर शाम तक जब आयूसी अपने घर वापस नहीं आये तो परिजन चिंतित होने लगे इस बात से चिंतित परिशान अपने जिगर के टुकड़े को खोजने लगे काफी खोजबीन करने के बाद भी कहीं पता नहीं चला फिर जिससे संपूर परिवार चिंता के समुद्र में डूप गया आखिर में ठक हार के उन्होंने अंत में और आई ठाने के प्रात्मी की दर्ज कराई अगले दिन जैसे ही घटना की खबर सके संबंधियों को हुई सब अपने अपने इस तर से आयूसी को खोजने का हर संभव प्रयास किया लेकिन हाथ लगी निरासा वहीं एक आशा की किरण अभी भी कायम थी की वो थी और आई पुलिस क्योंकि जब से और आई ठाने का प्रभार सदानंद सिंग जी ने सम्हाला है और आई पुलिस से के भग एक सब्ताह से जादा समय बीच चुका है लेकिन और आई पुलिस भी इस मामले में ज्यादा कुछ नहीं कर पाई वहीं जब हमने इस मामले में और आई पुलिस से जानकारी अर्जित की तो और आई पुलिस ने कहा कि आपकी बेटी आपको जल्द ही सौप दी जाएगी जिससे परिवार के लोगों में थोड़ी सुई उमीद चगी थी लेकिन अब वो उमीद भी खत में होती दिख रही है जब हमने आज आयूसी के घर जाकर मामले को जानना चाहा तो वहां का दुर्श से देख इनसान तो इनसान पत्थर भी काम चाहे आयूसी के पिता विनाश सिंग जी के आँखों से आसूर रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे उन्होंने कहा कि आज 10-11 दिन बीट गए लेकिन बीटियान नहीं आई जिसे सारा परिवार अपने कलेजे के टुकडे पापा की परी मा की धड़कन और इस आसियाने की खुसियान ना जाने कहां गुम हो गई नामालूम किसकी नजर लगई कि हमेशा हर परिस्तिती में हसने गाने वाले इस उपोण की बहार ना जाने कहां गुम हो गई सब मिला कर इस आस्याने की हर खुशी गम में तब दे लो गई है परिवार के सब ही लोग अपने जिगर की टुकड़े के साथ बिताए हर लमहों का इस मरंड करते हुए रोते बिलखते दिखाई दिए उसी दिन करवाई साम कुछ चार बजे पुलिक के तरफ से अब को क्या लगता है आपकी बच्ची आज आट से दस दिन हो गए घर नहीं आई हुई है कैसा लग रहा है अब हमको तरह तरह का अन्होंनी लग रहा है हम दस दिन हो गए मेरे बच्ची के गए हमारे बच्ची को किसी हालत में पुलिस प्रसाशन भोड के लाए पुलिस कुछ कुछ नहीं बोल रही है कुछ भी नहीं बोल रही है अद दस दिन हो गया आप क्या चा चाहते हैं कि पूरा वो था यूपी में समझें सब फैलाएं समझें इसको देख रहे हमारे बच्ची चाहिए